एलो दोस्तों आप सभी बड़ों को मेरा प्यार बड़ा नमस्कार पंडाम पहला और छोटों को धेल सारा प्यार आसिरवाद तो दोस्तों कैसे वाशा करते हो सब स्वास्त होंगे मस और सभी न दिवाली बहुती बढ़ी आडग से मनाई होगी तो आज ब्लॉग की सुरुव सबसे बच्चे को चिल्डर्स टेविस किया तो बच्चे काफी खुस हो गए तो अभी उनके लिए छोटा छोटा गीप्ट भी है और आज पूरा खाना नास्ता जो है उनके पसंद का बन रहा है तो मेरी लड़के को पसंद है मॉमोस तो मॉमोस तो शायद सभी को पसंद होंगे तो मैं मटन लेकर आ गया थी कल साम कोई तो अभी मैं मॉर्णिंग में मॉमोस बना देती हूं बड़ा खुस हो जाएगा और लड़की को पसंद है सेमाई तो लड़की के लिए बनाऊए सेमाई तो अपने लिए दोनों मिक्स करके दिखा लोगी और बाकी मॉसं की बात करो तो अबी अच्छी दूप लगी है तो मैं बाहर चलके दिखाऊंगे आप लोगों को मॉसा तो कीचन ना आगे सबसे पहले मैं ने यह कीमा बना लिया है मटन का है तो वैसे तो मैं पनीर के और ज्यादी अधिकतर लौकी के और पन और बाकि यह दूद देख सकते हैं, दो दिन से दूद जमा हो गया था, क्योंकि तीवाली के टाइम फालतू चीजे, बच्चे बहुत खा रहें, तो दूद प्यानी तो धही भी कमी खाते हैं, क्यों भी मौसम भी काफी ठंडा होने लग गया हमारे यहां, तो यह भी नेकर है माकीस में मैंने प्रिंसी के लिए सेमय के लिए दूद ढाल गया है, तो यह दूद फटके भी बिल्कुल तयार हो गया है, तो इसको मैं एक कपड़ में छन्नी कर लेती हूं, तो यह दूद भी उबल गया है, तो इसमें मैं सेमय ढाल देती हूं, क्योंकि प्रिंसी को चाव बनाना पड़ता है तो में थोड़ा गीला रखें तो मोमॉज फटने का ड़ता है तो इसको मैंने सक्ते बनाकर रखाये और बाकी ये खेर भी तयार हो चुकी मेरी, तो अब बनाती हूं मुमॉस, आप लोगों को भी दिखा दी हूं, पनीर पुरा नीचे बैट गया है, और उपर पे ये आप लोगों को पानी पानी दिख रहा होगा, बाकी ये मेरा कपड़ा है, तो इसमें मैं हमेशा पनीर को ही दूद का बना हूँ है, इतना मोटा और इतना अच्छा और घर का पनी खाने में भी तिना टेस्टी होता है, जो हम घर में दूद को फार के बनाते हैं, तो देख सकते हैं आप इतना बड़ा, इसको मैं थोड़ा 10 या 15 मिनिट पानी के जार के नीचे दबा के रख लेती हू तो ये बाकी देख सकते हैं, तो दोस्तों ये देख सकते हैं, मेरे मोमोज डाल लिया, मैंने इन में, अब इनको मैं पकाने डाल देलती हूँ, राइस कुकर लका लिया, मैंने, तो मार्केट में 50 पुपे, हाँ 50 पुपे 6 पीस खाते हैं, उसमें वेज, नोन वेज का कोई पता नहीं रहते हैं, बाकी दबा के मटन डाल रहा है, तो खाने में भाट केस्ट हैं, और बाकी दिखने में आप देखी सकते हो, तो काफी अच्छे मोमोज बना लेती हूँ, मैं अपनी तारी फबते मुझ से, तो दोस्तों ये फर्स्ट राउंड मेरे पक चुके हैं, ये बाप निकल रहे हैं, तो कैमरे में थोड़ा बाप बाप जैसा हो रहा है, और सेकेंड राउंड के लिए मैंने इतने बना लिया हैं, तो अब इसको होट किश में डाल देती हूँ, उसके बाद ये दूसरे वाले फिट कर देती हूँ, इसमें तो पंजा है, सोले, सोले पीस चले गए हैं, तो मैंने 40 पीस बना लिया हैं मूमोस के, तो अब इनको भी पकाती हूँ, तब तक मैं चटनी बना लेती हूँ, चटनी कैसे बनाती हूँ, देख लीजे आप, तो दोस्तों चटनी के लिए सबसे पहले मैंने ये टमाडर के छिलके निकाल दी हैं, ये देख स और ये है मिर पार चूक, तो हलके खट्टे के लिए इसको चूक को डालेंगे, तो बनाती हूँ चटनी, ये दोस्तों बच्चों का सर्प्राइज, ये मूमोस फर्स्ट राउंड बने थे, तो सेकेंड राउंड अभी बनी रहे हैं, तो देख सकते हैं, चोकले, टिंडर ज हापाओगे, हाँ, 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 मिरा लड़का तो मोमोस का बहुत ही शौक ही है, शायद सभी बच्चों को पसंद ही है, तो मैंने मटन के बनाए है, तो इसको काफी पसंद है, तो इतिने तो आप देखी सकते हैं, इसमें, रदर अभी पक भी रहें, तो एक एक प्लेट में मैं अगल बगल के बच्चों को भी देती हूं, तो हैपी चिल्डन सुझे बता, थाइंक यू राइन सिर्ब देख, हैपी चिल्डन सुझे बच्चा, खुश हो हमेशा, माबाबों का कहना मानो, ठीक है, लव यू, लव यू, तो करो भी पार्टी इंजोई करो आप लोग, ठीक है, तो दोस्तो, काफी टेश्टी हो रहे हैं, कैसे रहे हैं, कितने टेश्टी, बहुती मस्त हो रहे हैं, बहुती अच्छे हो रहे हैं, मतन के, मतन इसमें बहुती जम के बढ़ रखा है, मेने, आप छोटे-छोटे साइज के बनाए हैं, और मतन काफी डार रखा है, त में दोस्तों कर लो दुर्डी देख सकता हैं अप कितने सुन्दर के खिल हैं मेरे पडोसियों के खेट मैं पीले पीले फीले फील इतने जाड़े घिले हैं और वोपर जारी के भीतंड़े फूल तोड़ने का खास कारण यह है कि मेरे लड़के के दोस्त के घर पे आज उन्होंने घर बना रखाया है उपर टॉप में तिमंजिला तो आज कथा पाट है तो वहां बुला रखाया तो मैं भी मेरी पडोसी भी अभी जा रहे हैं वैसे तो उन्होंने साड़े तीन बजे आना बोला था आम थोड़ा लेट हो गए तो यह फूल तोड़ने के बार आज जो मुझे फूल भरसाए जा रही है तो यह हो रहे हैं तब तक मैं फूल लेती हूं तो चलते हैं वहीं आप लोगों को भी ले चलती हूं भजन के तन में निकल गए हैं तो यह आगे-आगे प पड़नि पत्ति लेते हैं और मौशम की बात की जाए तो आजक्मोंशंट निसरा धुसरा हो रहरा है बादल छाहे हो यह तो काफी थंब बढड़ गया दिसमबर के बराब थंडा हो रहा है इसे टाइप से हो रहा है यह कि अर्मी इलाका आर्मी एस्कूल का मतलब इस बादल देख सकते हैं आप उठे आस्मानों में बादल ठाय हो गया है ले ले बड़े पतले पतले रहने गहने तो ये सकते हैं यह इस लग आप इस तो इन का पते इन लोका था साथ लगने के सांसां फेकिवाद भी एक कि थे मिरे मकान में में अपान में को जोची आओं देलाएं जाहे जाहन में को जोची का संखेलाएं जाहे जाहन में मिरे मकान में तेरा जम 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 जुबा जे जाहन में देरा डम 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 रूपा जे सारे जहान में दम डम डम रूपा जे सारे जहान में द्या सकप़र आई रूस भाद हो ए देवी बगावा दी मयां कोई दारी की देवी मयां देवी बगवती मयां, खोड़ लड़ी की देवी मयां, जैने है जाए, जैने है जाए, जैने है जाए, जैने है जाए, जैरा ज़रे बारे आयूं सभाला होए, जैरा ज़रे बारे आयूं सभाला होए, जैरा ज़रे बारे आयूं सभाला होए, ऐसे जाओ, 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 जा तरवान तरवान, टाना ठोगान कि लाओान, टुच्च। गयान गमकी तो अभान, टिवान NOW पयान, को जोगान, को जोगान मैमनम, मुद्च। सुराम जोगान, टिवान जीट, सकथ आए इद刀 कर दो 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 कर कर दो के हम् 메悉र मारोदा बार्श मुथर करो पार, सब्कें लिए में जावना हु उ पार में जय था दो कर देंग nosotros कुर देने दाहिए को कि हमें फार कुर में घर चान मुथर कता हु害र इम है कर दो कर देंगा च सरह स्वा रख करद देंगा luck मुथर कर दादा करें दॉब तो सबी लोग बजन कितन के बाद बजाद दे ले तो प्रशाद मार दे हैं तो यही है जिनके गत्र बजन का बजाद तो यह कौती प्यारा मंदिर आप देख सकते हैं यहां पर युद्धी लोग का घंण तो यह प्रशाद मार के लिए जहों देखी नहीं राया तो यह जियान का फेश की थाली लए कि अप्रशाद माताजी हम से संप्रसंद हुई दोस्तों बजनकितन से पहुंच चुकिएं मैं घर और घर में मैंने दियावत्ति कर लिए हैं और पूझा पाट घरने के वार की पर चाई बैता है यह बैदा करें कि बच्वे स्वीरा प्षुल्टों के vedal करें लिया है जुख邊 में श्यपति दिंग में मुझ भार करें और बाकी थोड़े बच्छों के साथ बैठती हूं मैं उसके बाद क्या हूं सिस्टीन को खुल रहा है तो फिर क्या हूं सिस्टीन एक ही बात है और बाकी खाने पिने की तैयारी करती हूं कीचर में गुझती हूं बिंडी की सब्जी बनाने वाली हो और आटा मेरा सुबगा गुद्धा हुआ है तो रोटिया मनाती हूं और बेंडी की सब्जी बनाती हूं आज तो बाकी यह बहुती बढ़िया रहा महां कथा पार्ट में और आज की व्लॉग को फिर इतना ही रखते हैं तो फिर मिलूंगे आप लोगों को अगले व्लॉग में तो फिर लाइक शेर सब्सक्राइब धामी फैमिली व्लॉग्स